नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत दो तक विश्व गुरु बन जाएगा उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने कहा है कि वर्ष दो तक भारत विश्व की आर्थिक महाशक्ति के रूप में स्थापित हो जाएगा, साथ ही पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी वाला देश बन जाएगा। इसी के साथ हमारा देश विकसित देश होने के साथ विश्व गुरु बन जाएगा। इसके लिए हम सभी को अपना योगदान सुनिश्चित करना होगा। उपराष्ट्रपति रविवार को देश के प्रमुख बिजनेस स्कूलों में शुमार XLRI जमशेदपुर के प्लेटिनम जुबली समारोह में बतौर मुख्य अतिथि बोल रहे थे। उन्होंने XLRI के छात्रों से कहा है कि आप सभी वर्तमान में देश की इकोनॉमी को रफ्तार देने वाली ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं। आपको वर्ष दो तक नेशनल फर्स्ट की विचारधारा के तहत भारत को विकसित देश की श्रेणी में लाकर खड़ा करना है और देश को विश्व गुरु बनाने के लिए तैयार करना है। उपराष्ट्रपति ने कहा है कि अभी भारत पूरी दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ रही इकोनॉमी वाला देश बन चुका है। पूरे विश्व में पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी वाला देश है भारत। उन्होंने XLRI के छात्रों से इकोनॉमी नेशनलिज्म की भावना को अपने अंदर प्रेरित करने और देश के आत्मविश्वास को ऊंचा करने की अपील की है। धीरज साहू के ठिकानों से मिले तीन सौ तिरपन करोड़, गिनती पूरी। सांसद धीरज साहू के ठिकानों से बरामद भारी नकदी की गिनती रविवार की रात 10 बजे पूरी हो गई है। बताया जाता है कि गिनती में कुल तीन सौ तिरपन पॉइंट पाँच जीरो करोड़ रुपए मिले हैं। बोलांगीर में 305 करोड़, संबलपुर में सैंतीस पॉइंट पाँच जीरो करोड़ और टिटलगढ़ में 11 करोड़ रुपए गिने गए हैं। जब्त जेवरात का आकलन होना अभी बाकी है। हालांकि आयकर विभाग अब सोमवार को इस मामले में आधिकारिक बयान जारी करेगा। इधर बरामदगी के मामले में कांग्रेस ने सांसद धीरज साहू से स्पष्टीकरण मांगा है। कांग्रेस के झारखंड प्रभारी अविनाश पांडे ने रविवार को रांची में कहा है कि नोट बरामदगी के मामले में अभी तक आयकर की ओर से पुष्टि नहीं की गई। इसके बाद भी पार्टी ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया है। यह सांसद धीरज साहू का निजी मामला है, इससे कांग्रेस का कोई लेना देना नहीं है। धीरज साहू कांग्रेस के सांसद हैं, इसलिए उनसे पार्टी ने स्पष्टीकरण मांगा है। सर्पदंश के मरीजों का इलाज कराने पर साहिया को मिलेंगे पाँच सौ रुपये। राज्य में सर्पदंश से होने वाली मौत को कम करने के लिए सरकार साहिया को प्रोत्साहित करेगी। इसके लिए पाँच सौ रुपये की प्रोत्साहन राशि देगी। यह राशि सर्पदंश को लेकर लोगों को जागरूक करने एवं सर्पदंश के मरीजों का इलाज कराने पर मिलेगा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अपर अभियान निदेशक विद्यानंद शर्मा पंकज ने बताया है कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन झारखंड की ओर से राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन को इस बाबत प्रस्ताव दिया गया था। पिछले दिनों दिल्ली में आयोजित बैठक में राज्य के इस प्रस्ताव को स्वीकृति मिल गई है।
इसके तहत साहिया को सर्पदंश के एक मरीज को अस्पताल भेजकर इलाज सुनिश्चित कराने पर पाँच सौ रुपये की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। उन्होंने बताया है कि आज भी सांप काटने के बाद बहुत से लोग जागरूकता के अभाव में ओझा गुनी के चक्कर में फंसकर विष उतारने के लिए झाड़ फूक कराने लगते हैं। इससे इलाज के अभाव में मरीज की मौत तक हो जाती है। सहिया राज्य भर में कार्यरत हैं। हेमंत सरकार का विद्यार्थियों को साइकिल का तोहफा, भेजे गए 220 करोड़ की राशि। राज्य के सरकारी स्कूलों में अध्ययनरत बच्चे बच्चियों के उज्जवल भविष्य सुनिश्चित करने के लिए राज्य सरकार प्रतिबद्धता के साथ कार्य कर रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देशानुसार राज्य सरकार ने विभिन्न सरकारी स्कूलों में अध्ययनरत चार लाख नब्बे हजार बच्चे बच्चियों को साइकिल खरीदने के लिए 220 करोड़ रुपए से अधिक की राशि उनके बैंक खातों में डीबीटी के माध्यम से भेजा है। इसमें सत्र 2020-21, 21-22 एवं 22-23 के आठवीं कक्षा के लाभार्थी विद्यार्थी शामिल हैं। इन सत्रों के शेष बच्चे लगभग तीन लाख दस हजार लाभार्थी विद्यार्थियों को 29 दिसंबर तक साइकिल खरीदने के लिए उनके बैंक खातों में राशि जमा कर दी जाएगी। बता दें, आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार के प्रत्येक शिविर एवं विशेष कैंप में छात्र छात्राओं के बीच साइकिल खरीदने के लिए राशि का वितरण किया जा रहा है। सरकारी स्कूलों में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के बीच साइकिल वितरण के लिए सभी जिलों के उपायुक्तों ने सूची भेजी है। सहायक अध्यापक उन्नीस को विधानसभा के समक्ष धरना प्रदर्शन करेंगे। Jharkhand सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के बैनर तले सहायक अध्यापकों की जिला स्तरीय बैठक के के एन स्टेडियम में राज्य सदस्य मुकेश कुमार शाह की अध्यक्षता में हुई। Jharkhand सरकार की वादा खिलाफी के विरोध में सहायक अध्यापक बैठक में काफी आक्रोशित नजर आए। सहायक अध्यापकों ने कहा है कि सूबे की हेमंत सरकार ने वादा किया था कि सरकार बनते ही तीन माह के अंदर समान कार्य का समान वेतन देंगे, लेकिन सरकार सभी वादे को भूलकर गहरी नींद में सो गई है। वर्तमान हेमंत सरकार को जगाने के लिए जिला में उपस्थित सभी सहायक अध्यापकों ने आंदोलन करने पर सहमति जताई। प्रदेश नेतृत्व के आह्वान पर 18 दिसंबर की शाम देवघर जिले के सभी सहायक अध्यापक रांची प्रस्थान करेंगे। वहीं शीतकालीन सत्र में 19 दिसंबर को देवघर जिले के सभी सहायक अध्यापक आकस्मिक अवकाश में रहकर विधानसभा रांची में एक दिवसीय धरना प्रदर्शन कार्यक्रम में भाग लेंगे। फिर भी बातें नहीं बनी तो Jharkhand के सभी सहायक अध्यापक 28 दिसंबर से मुख्यमंत्री आवास पर अनिश्चितकालीन घेराव करने का निर्णय लिया गया है। आठवीं की बोर्ड में रजिस्ट्रेशन के लिए नहीं खुला पोर्टल। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के आदेश को जिला शिक्षा विभाग गंभीरता से नहीं ले रहा है। जैक ने आठवीं की बोर्ड परीक्षा में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि की घोषणा कर दी है। राज्य के दूसरे जिलों में 23 नवंबर से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो रहा है, लेकिन पूर्वी सिंहभूम जिले में अब तक इसकी शुरुआत नहीं हुई है। अब तक एक भी रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया। जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा ऑनलाइन माध्यम से स्कूल को अनुमोदित करने की तिथि 23 दिसंबर तक ही निर्धारित है, जबकि ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म जमा करने की तिथि 28 दिसंबर 2023 तक ही तय की गई है।
जाम में फंसे राज्यपाल, पुलिस के छूटे पसीने। उपराष्ट्रपति के आगमन को लेकर पुलिस व जिला प्रशासन ने पुख्ता इंतजाम किए थे, लेकिन उनके जाने के तुरंत बाद व्यवस्था ध्वस्त हो गई। राज्यपाल से लेकर मंत्री और हजारीबाग प्रमंडल के प्रमंडलीय आयुक्त भी जाम में आधा घंटा से ज़्यादा समय तक फंसे रहे। उपराष्ट्रपति के आगमन को लेकर रणधीर वर्मा चौक के चारों तरफ से बैरिकेडिंग की गई थी। डीसी कार्यालय की तरफ से रणधीर वर्मा चौक आने वाले रास्ते पर कोऑपरेटिव बैंक के पास बैरिकेडिंग की गई थी। वहीं तिवारी होटल की तरफ से आने वाले वाहनों को रोकने के लिए बजरंगबली मंदिर के पास और सराय ठेला की तरफ जाने वाले रास्ते में खादी ग्राम उद्योग के पास बैरिकेडिंग की गई थी। इसके कारण सभी तरफ से गाड़ियों की लंबी कतार लग गई। एक से तीन के विद्यार्थियों को मिलेगी बुनियादी साक्षरता की शिक्षा। हजारीबाग जिले के सरकारी स्कूल में कक्षा एक से तीन में पढ़ने वाले हजारों विद्यार्थियों का 2024 से बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान पढ़ाया जाएगा। इसकी शुरुआत जनवरी से होगी। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद व room to read India trust की ओर से संयुक्त अभियान चलाया गया है। इसमें सभी 16 प्रखंड के 136 संकुल साधन सेवी सहित शिक्षकों को प्रशिक्षित किया जा रहा है। प्रशिक्षण कार्यक्रम दिसंबर के अंत तक पूरा होगा। फिर प्रशिक्षण प्राप्त शिक्षक कक्षा एक से तीन के विद्यार्थियों में बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान को बढ़ाने में सहायक बनेंगे। 2025 में Jharkhand बीमारू नहीं युवा राज्य बन जाएगा, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार के कार्यक्रम से सरकार और गांवों के संबंध मजबूत हुए हैं। लोग अब सीधे सरकार से जुड़ रहे हैं। लोगों का वर्तमान सरकार पर भरोसा बढ़ा है। राज्य में धीरे धीरे समस्या को समाप्त करना होगा। आदिवासी मूलवासियों को उनका अधिकार सरकार दे रही है। अब धीरे धीरे लोगों के चेहरे पर मुस्कान लौट रही है। मुख्यमंत्री शनिवार को देवघर के सदर प्रखंड की गौरीपुर पंचायत स्थित खिजूरी मैदान में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि विपक्षियों को आदिवासी मूलवासी, पिछड़े दलित, बुजुर्ग, महिलाएं व बच्चों के कल्याण से कोई सरोकार नहीं है। बीस सालों में इन लोगों ने राज्य को खोखला कर दिया है। लंबे समय तक इनका शासन रहा, लेकिन ये पिछड़ेपन को दूर नहीं कर सके। राज्य को बीमारू बनाकर रख दिया है। यही कारण है कि साधन संपन्न होने के बाद भी Jharkhand देश के अति पिछड़े राज्यों की श्रेणी में आता है। ऐप्स के जरिए न्यूड वीडियो कॉल कर ठगी करते साइबर अपराधी छह गिरफ्तार। गिरिडीह पुलिस ने एक बार फिर से साइबर अपराधियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने अलग अलग थाना क्षेत्र में छापेमारी कर छह शातिर साइबर अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। जिन साइबर अपराधियों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है उनमें बेंगाबांध थाना क्षेत्र के साठीबाद निवासी पवन कुमार मंडल, सरिया थाना इलाके के केसवारी निवासी लव कुमार मंडल, डुमरी थाना क्षेत्र के नारंगी निवासी सतीश मंडल, बेंगाबाद थाना क्षेत्र के फुरसोडीह निवासी छोटी कुमारी मंडल शामिल हैं।
धीरज साहू के कैश कांड ने बनाए रिकॉर्ड, 50 बैंकों के अधिकारी गिनने में लगे। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू के परिसरों पर आयकर छापे में बरामद कैश की मात्रा तीन सौ तिरपन करोड़ तक पहुँच गई है। इसे अब तक की सबसे बड़ी कैश बरामदगी बताया जा रहा है। एसबीआई के क्षेत्रीय प्रबंधक भगत बेहरा ने कहा है कि उन्हें कैश से भरे एक सौ छिहत्तर बैग मिले थे, जिन्हें गिन लिया गया है। कैश की गिनती में 50 बैंकों के अधिकारी को लगाया गया था। अधिकारियों ने कुल 25 मशीनों का उपयोग करके नकदी की गिनती की है। आयकर विभाग ने उड़ीसा, Jharkhand और पश्चिम बंगाल में बौद्ध डिस्टिलरीज प्राइवेट लिमिटेड के परिसरों पर छापे मारे थे। तुपुदाना के हुलहुंडू से नाबालिग को अगवा कर गैंगरेप। रांची के तुपुदाना इलाके के हुलहुंडू से एक नाबालिग लड़की को अगवा कर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया गया है। इस वारदात को बीते शनिवार की रात आठ अपराधियों ने अंजाम दिया है। मूल रूप से खूंटी की रहने वाली नाबालिग अपने एक दोस्त से मिलने के लिए तुपुदाना के हुलहुंडू पहुँची थी। इसी दौरान अपराधियों ने इस घटना को अंजाम दिया है। बताया जा रहा है कि नाबालिग लड़की का प्रेमी के साथ कुछ अनबन हो गई थी, जिसके बाद नाबालिग हुलहुंडू के मुख्य सड़क पर अकेले पैदल चलने लगी। इसी दौरान बाइक पर सवार अपराधी पहुँचे। अकेला देखकर अपराधियों ने उसे डरा धमकाकर अपनी बाइक पर बैठा लिया। इसके बाद उसे चुकरू स्थित जंगल में ले गए। बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा में पकड़ा गया मुन्ना भाई। बिहार के दरभंगा में बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण के तीसरे दिन रविवार को एक मुन्ना भाई पकड़ा गया है। वह एक छात्र के बदले यहां परीक्षा देने आया था। इसी क्रम में बायोमेट्रिक के द्वारा जांच में इसे डिटेक्ट कर लिया गया। इसके बाद सफ़ी मुस्लिम स्कूल के केंद्रीय अध्यक्ष ने फर्जी परीक्षार्थी को पुलिस के हवाले कर दिया। वहीं बेता थाना अध्यक्ष ने खबर की पुष्टि करते हुए बताया है कि आवेदन प्राप्त हुआ है के आधार पर अग्रसर कार्रवाई की जा रही है। Jharkhand में रबी की खेती को बढ़ावा देने के लिए कृषि विभाग ने बनाई विशेष योजना। Jharkhand का कृषि विभाग रबी की खेती पर फोकस कर रहा है। इसके लिए विभाग ने खास योजना बनाई है ताकि Jharkhand में रबी की खेती का प्रतिशत बढ़ाया जा सके। इसको लेकर रांची में राज्य स्तरीय रबी कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसे कृषि विभाग के सचिव ने कई टिप्स दिए हैं। बता दें, Jharkhand राज्य रबी फसल की खेती के मामले में काफ़ी पिछड़ा हुआ है। राज्य निर्माण के बाद खरीफ फसलों के आच्छादन और उत्पादन में बेहतर प्रदर्शन करने के बावजूद राज्य में रबी की फसल कम होती है। ऐसे में किसानों की आय बढ़ाने के लिए कृषि विभाग वैकल्पिक खेती के साथ साथ रबी फसल की खेती का रकबा में वृद्धि करने की योजना बनाई है। कड़ाके की ठंड में एक दिन के नवजात को झाड़ियों में फेंका। कड़ाके की ठंड में चास के सोलागिडीह के शांति नगर में एक नवजात को किसी ने झाड़ियों में फेंक दिया। रविवार की शाम उसके रोने की आवाज़ सुनकर किसी ने सीडब्ल्यूसी को जानकारी दी।
सीडब्ल्यूसी की टीम मौके पर पहुंची और नवजात को सदर अस्पताल की एनआईसीयू में इलाज के लिए दाखिल कराया। नवजात को फेंकने की जानकारी टीम के सदस्य रकीबा को मिली थी। सीडब्ल्यूसी के अध्यक्ष शंकर रवानी ने सूचना मिलने पर सदस्य प्रीति व प्रगति शंकर वहां पहुंचे। ठंड के कारण नवजात का शरीर नीला पड़ रहा था। नवजात को कंबल में लपेटकर टीम के सदस्य तुरंत सदर अस्पताल पहुंच गए। धन्यवाद।